प्रिय दर्शकों नमस्कार। आज मैं आपको द्वितीय भाव के स्वामी का कुंडली के बारह भावों में किस तरह का प्रभाव मिलने वाला है, किस तरह का आपके जीवन पर यह असर देने वाला है, इसकी प्रमुख जानकारी देने वाला हूं। ऐसे क्या कार्य है जिन्हें करके आप अपने जीवन में अपने धन योग को एक्टिव कर सकते हैं। आपकी कुंडली में द्वितीय भाव का स्वामी दर्शाएगा कि कितना धन आप अर्जित कर पाएंगे। जन्म कुंडली के अंदर जो दूसरा भाव होता है वही दर्शाता है कि व्यक्ति को जीवन में कितना धन मिलेगा, ऐसे व्यक्ति की इच्छाएं कितनी रहेंगी, ऐसा व्यक्ति सिर्फ अपने लिए कमाएगा या सभी के लिए करेगा, किन क्षेत्रों से ऐसे व्यक्ति को धन की प्राप्ति होगी, ऐसे व्यक्ति को ऐसा क्या करना चाहिए जिससे उसे अच्छे धन की प्राप्ति हो, आदि ऐसे ही विषय की जानकारी आज मैं आपको देने वाला हूं। अगर देखा जाए तो jyotish शास्त्र में दूसरे भाव को बहुत ही महत्वपूर्ण कहा गया है, क्योंकि दूसरे भाव का स्वामी जहां बैठता है तो jyotish शास्त्र में यह कहा गया है कि ऐसा व्यक्ति कितनों के लिए कर पाएगा, कितने लोगों को भोजन करवा पाएगा। ये बात दर्शाती है कुंडली के दूसरे भाव के स्वामी की स्थिति। अगर आपकी कुंडली में दूसरे भाव का स्वामी कहीं अच्छी अवस्था में बैठा है, उच्च राशि में बैठा हुआ है, मजबूत अवस्था में कहीं बैठा हुआ है, तो आप देख पाएंगे ऐसे व्यक्ति के स्वभाव में यह होता है कि उसके साथ जो भी रहे, उसके पास जो भी आ जाए तो उसे भोजन करवा कर ही भेजता है, क्योंकि दूसरा भाव हमारे भोजन से भी जुड़ा है, हमारी वाणी से भी जुड़ा है। दूसरा ही भाव आप ये देख पाएंगे कि हमारे कुटुंब से जुड़ा है, हमारे संस्कारों से जुड़ा है। धन संचय करने के लिए भी इस भाव को देखते हैं, रिसोर्स के लिए भी इस भाव को देखते हैं और वृद्धि के लिए भी इस भाव को देखते हैं। इस भाव का स्वामी जहां पर बैठेगा उस भाव से अगर आप जुड़ जाते हैं तो जीवन में आपको धन की प्राप्ति ये अवश्य से करवाएगा। अब वो भाव कौन से रहने वाले हैं, आपकी कुंडली में दूसरे भाव का स्वामी कहा है वो दर्शाए। फिर इसमें एक और बात है कि jyotish शास्त्र में एक और चीज वर्णित है कि दूसरे भाव का स्वामी ही दर्शाता है कि आप अपने परिवार का नाम ऊंचा करेंगे, बढ़ाएंगे, या फिर आप अपने परिवार का नाम नीचा करेंगे या फिर डुबाएंगे। और ये दूसरे भाव का स्वामी थोड़ी ही स्थिति को देखकर बता देता है। अगर दूसरे भाव का स्वामी त्रिक भावों में पीड़ित हो रहा हो या नीच राशि में कहीं बैठा हुआ हो, मजबूत अवस्था उस पर नहीं आती हो, तो ऐसी अवस्था में ऐसा व्यक्ति कुछ ऐसे कार्य करेगा जिससे उसके जो घर परिवार या कुटुंब का जो नाम है वो कहीं ना कहीं नीचा हो जाए, या फिर ऐसा व्यक्ति अपने कुटुंब से दूर होकर अलग निकल जाएगा और थोड़ा अपने बारे में सोचेगा, अपनी ही अपनी करते हुए अलग निकल जाएगा। तो दूसरा भाव जिसका भी पीड़ित होगा वो अपनी अपनी सोचेगा, अपनी अपनी करेगा। लेकिन जिसका अच्छा होगा, बलवान होगा, दूसरे भाव का स्वामी दिग्बली होगा। आप जानते हैं दिग्बली का अर्थ क्या होता है? प्रत्येक ग्रह अलग अलग भाव में आकर दिग्बली होते हैं। जैसे अगर दूसरे भाव का स्वामी बुध या गुरु है तो लग्न में अगर ये बैठे हैं दूसरे भाव के स्वामी होकर, तो ऐसे व्यक्ति के स्वभाव में अन्य को भोजन करवाना, अन्य को कुछ देना, अन्य के लिए अच्छा करना, अन्य को सपोर्ट करना ऐसे व्यक्ति के स्वभाव में रहेगा। इसी प्रकार अगर दूसरे के स्वामी शुक्र अपने शुक्र या चंद्रमा हो और ये कुंडली के चतुर्थ भाव में हो, तो ये भी आपको इसी तरह का प्रभाव देंगे। अगर शनि हो दूसरे भाव का स्वामी और सप्तम भाव में हो, तो ये शनि भी आपको यही बात दर्शाएगा कि ये आपके जीवन काल में आपको कुटुंब का साथ भी दिलाएगा, आप कुटुंब के लिए भी करेंगे, कुटुंब का नाम ऊंचा भी करेंगे और जो आपके पास आएगा उसे अपने पास से सहायता भी प्रदान करेंगे, भोजन भी प्रदान करेंगे। अगर सूर्य मंगल है दूसरे के स्वामी और दशम भाव में बैठे हुए हैं तो ये दिग्बली हो जाएंगे और ऐसी अवस्था में ऐसा व्यक्ति अन्य के लिए करेगा, अन्य के लिए अच्छा सोचेगा, जो इसके पास आएगा उसे भोजन कराए बिना नहीं भेजेगा। भोजन कराने से मेरा मतलब यह है, jyotish शास्त्र में वर्णित है कि कितने लोगों की ऐसी ऐसा व्यक्ति सेवा कर पाएगा, कितने लोगों का केयर कर पाएगा। ये बहुत मुश्किल बात है। बहुत बड़े बड़े अमीर लोगों को देखेंगे कि कुछ लोग कंजूस होते हैं, पैसे उनसे छूटते नहीं और परिणाम ये निकलता है कि वो अपना अपना देखने के कारण फिर एक समय ऐसा आता है कि सब उनसे छिन भी जाता है। लेकिन आप देखेंगे कि जो दूसरों की सहायता करते रहते हैं, ईश्वर उनकी भी सहायता करते रहते हैं, उनकी व्यवस्था जो धन की है वो करवाते रहते हैं। तो ये प्रमुख बात है। यहाँ मेरा उद्देश्य आपको सिर्फ इतनी बात बताने का है कि आपको अगर दूसरे भाव का स्वामी कहीं भी बैठा हो, उसका अच्छा फल चाहिए तो पहली बात अपने कुटुंब के लिए करें। दूसरी बात आपको चाहिए कि आप अन्य लोगों की सहायता करें, वो भोजन से हो, खाने से हो, उनकी अन्य सहायता को पूरा करके, उनके कार्य को पूरा करके हो, आपको करना चाहिए। आप करेंगे, दूसरा भाव आपका बलवान रहेगा। दूसरा भाव वाणी है। आपको अपनी भाषा का चयन, अपनी वाणी का प्रभाव किस प्रकार से आप लेते हैं, कितना उसका सही तरीके से उपयोग करते हैं, ये भी आपका द्वितीय भाव और उसका स्वामी दर्शाएगा। अगर दूसरे भाव में आप देखते हैं शुभ ग्रह बैठे तो ऐसे व्यक्ति की वाणी फलीभूत होती है। ऐसा व्यक्ति किसी को कुछ बोलता है तो वो सच होने की संभावना बन जाती है। इसीलिए जिनके दूसरे भाव के स्वामी अच्छे हो या दूसरे भाव का स्वामी, दूसरे भाव की स्थिति अच्छी हो, शुभ ग्रह का प्रभाव हो, गुरु की दृष्टि हो दूसरे भाव पर या गुरु बैठे हुए हो या दूसरे भाव का स्वामी लग्न या एकादश भाव में हो, तो ऐसे व्यक्ति अच्छे ज्योतिषी भी बन सकते हैं। क्योंकि उनकी वाणी इस प्रकार की रहेंगी कि जिसको जो बोलेंगे वो प्रभाव उनका कहीं ना कहीं सच होता नजर आएगा। तो दूसरे भाव में शुभ ग्रह ये अवश्य करते हैं। फिर अगर आप ये देख पाते हैं कि दूसरे भाव में पापक ग्रह है, तो ऐसा व्यक्ति, अब आपने सुना होगा कुछ लोगों को बोला जाता है कि ये तो काली जबान वाला है, ये जो बोलता है वो तो गलत ही होता है, जो गलत बोलता है वो हो ही जाता है। तो ये कब होता है? जब दूसरे भाव में पापक ग्रह नजर आते हो। जैसे आपने देखा शनि है, मंगल है, राहु है, तो ये व्यक्ति की इस तरह की स्थिति निर्मित कर देते हैं। दूसरे भाव में अगर ये पापक ग्रह होते तो व्यक्ति बोलता भी ढंग से नहीं है। मतलब कहने की बात यह है कि दूसरे भाव का स्वामी पीड़ित और दूसरे भाव में पापक ग्रह, आप क्या देख पाएंगे ऐसा व्यक्ति या तो बोलने में हिचकिचाएगा, हकलाएगा, या फिर बहुत सोचकर बोलेगा, या जो नहीं बोलना है वो बोल देगा। दूसरे भाव में वक्री कोई ग्रह बैठा हुआ हो तो भी यही स्थिति बनती है कि व्यक्ति को जो नहीं बोलना है वो बोल देता है और बाद में पछताता है फिर। तो ये चीज दूसरे भाव में वक्री ग्रह होने पर होती है। तो ये तो कुछ प्रभाव हो गया, मैंने जो आपको दूसरे भाव की कुछ जानकारी दी। अब दूसरे भाव का स्वामी अलग-अलग भावों में बैठकर किस तरह की स्थिति निर्मित करेगा, आइए मैं आपको फटाफट उसकी जानकारी देता हूं, जिससे आप अपने जीवन में दूसरे भाव के स्वामी का फल जान सके। ये श्रृंखला चल रही है, जैसा कि आप जानते हैं। अगर आप इसके पहले की वीडियो नहीं देख पाए या अगर आप बाद में देखते हैं और इस श्रृंखला की वीडियो नहीं देख पाए हैं तो बिना किसी चिंता के आप आई बटन के लिंक पर जाइएगा, वहां आपको एक पूर्व की वीडियो भी मिलेगी जिसमें मैं आपको दूसरे भाव आदि के स्वामी का प्रभाव बता चुका हूं और अभी की जो वर्तमान की वीडियो है वो वाली भी मिलेगी। पूर्व में केवल दूसरे भाव का स्वामी धन कैसे देगा, क्या स्थिति बनाएगा, उसकी जानकारी मैंने दी थी, फटाफट दी थी। अभी थोड़ा विस्तार से और कुछ नई बातें जोड़ते हुए आपको बता रहा हूं। तो इसमें आप ये समझिए कि दूसरे भाव का स्वामी, सबसे पहली बात करते हैं लग्न में हो। दूसरे भाव का स्वामी अगर लग्न में होता है तो आप देख पाएंगे ऐसा व्यक्ति सेल्फ मेड होता है, अपने दम पर कुछ बन के दिखाता है, अपने दम पर कुछ करके दिखाता है, अपने कुटुंब के लिए अपने दम पर करता है, कुटुंब से अलग हटके व्यक्ति जीवन में आगे बढ़ता है, यानी कुटुंब वालों की जो सोच है उस पर नहीं चलेगा, अपनी सोच से आगे बढ़ेगा, अपनी बुद्धिमत्ता से आगे बढ़ेगा। दूसरा भाव जो होता है अपने दम पर कुछ कर दिखाने की क्षमता दिखा बताता है। कोई व्यक्ति अगर दूसरे की ही सुनी सुनाई बातों को बोल देता है, यानी उसका दूसरे भाव का स्वामी पीड़ित है। लेकिन अगर आप किसी व्यक्ति को देखते हैं जो दूसरे भाव का, जिसका स्वामी अच्छी अवस्था में बैठा हुआ है, जैसे मैंने कहा लग्न में बैठा हुआ है, अगर दिग्बली आदि हुआ तो क्या कहने की बात, बहुत अच्छा हो जाएगा। तो दूसरे भाव का स्वामी जब लग्न में होगा तो ऐसा व्यक्ति अगर मजबूत हुआ यहाँ पर और पापक ग्रहों के प्रभाव में नहीं हुआ, ऐसा व्यक्ति सभी के लिए करने वाला होगा। अब इसका उल्टा होगा, जैसे यहाँ पर शनि आ गया तो दिग्बल से विहीन हो गया, नीच राशि का प्रभाव काल पुरुष की कुंडली के आधार पर आ गया, ऐसा व्यक्ति फिर कंजूस हो जाएगा, अपने ऊपर, स्वयं के ऊपर, बस स्वयं के बारे में सोच रहा है फिर तो वो उसको लाभ नहीं दे पाएगा। लेकिन इसका उल्टा हुआ, कि यहाँ पर समझिए गुरु जैसा ग्रह बैठ गया जो दिग्बली होता है, बुध जैसा ग्रह बैठ गया जो दिग्बली होता है, सूर्य भी इवन अच्छा प्रभाव देता है। तो कहने की बात यह है कि फिर ये व्यक्ति को आगे बढ़ाएगा, ये व्यक्ति अपने स्वयं के दम पर काम करेगा और ये देखने को मिलेगा दूसरों के लिए करेगा, अपने दम पर बनेगा जो भी बनेगा, अपने जीवन में अपने दम पर बड़ी सफलता अर्जित करके दिखाएगा। तो ये प्रभाव दूसरे भाव का स्वामी जब लग्न में बैठेगा तो प्रदान करेगा। हाँ, ये हो सकता है कि कुटुंब की जो विचारधारा या सोच चल रही हो, जो कार्य चल रहा हो, उससे अलग हटके, लीक से अलग हटके व्यक्ति कुछ काम करके दिखाए और अपना नाम आदि उसी से कुछ बड़ा बना ले, ये बात देखने को मिल सकती है। अब मजबूत होगा, अच्छा नाम, खराब हुआ तो उसी से जुड़ा कुछ खराब नाम या फिर अपना ही नाम मतलब डुबाने का काम करे, वो बातें बढ़ जाएंगी। इसके अलावा दूसरे भाव का स्वामी दूसरे में हो तो ये मतलब इसको अच्छा और बुरा दोनों कैटेगरी में jyotish शास्त्र में माना गया है। ऐसे तो आप कहेंगे कि दूसरे का स्वामी दूसरे में है, कितनी बढ़िया स्थिति, पैतृक संपत्ति धन आदि के लिए बहुत बढ़िया है, ये बिल्कुल अच्छा है। ऐसे व्यक्ति को बहुत धनवान ये दूसरे भाव का स्वामी बना सकता है। लेकिन खराब क्या है इसमें, jyotish शास्त्र में कहा गया है कि ऐसा व्यक्ति अपने घर परिवार वालों को दो समय का खाना भी खिला दे तो बहुत बड़ी बात है। अब आप सोचेंगे धनवान व्यक्ति क्या अपने घर परिवार वालों को दो वक्त का खाना नहीं दे सकता? तो बस यहीं पर ये दूसरे भाव का स्वामी अपना प्रभाव दिखाता है। मैंने क्या कहा, दूसरे भाव का स्वामी के अंदर अहम का भाव है, एक अपने दम पर कुछ करना, अपने वाला प्रभाव है। तो जब दूसरे भाव का स्वामी दूसरे ही भाव में होगा तो ऐसा व्यक्ति फिर अपने ही बारे में सोचेगा, अपने लिए ही करेगा और कहीं ना कहीं थोड़ा स्वार्थी बन सकता है। और अगर पीड़ित हो गया तो कुटुंब के लिए बिल्कुल नहीं करेगा, कहीं बाहर निकल जाएगा या कहीं दूर चल जाएगा या अपनी संपत्ति के लिए कुटुंब में झगड़ा करेगा। तो ये चीजें देखने को मिलेंगी। पापक ग्रह हुए यहाँ पर या खराब अवस्था में दूसरे भाव की स्थिति हो गई तो फिर व्यक्ति अपना स्वार्थ देखेगा, उसका बस अपने से ध्यान नहीं हटेगा। लेकिन अगर कोई अच्छा ग्रह हुआ, मजबूत स्थिति हुई, व्यक्ति सबके लिए करेगा, धन भी कमाएगा, अन्य की सेवा भी करेगा और सबको अच्छा परिणाम प्रदान करेगा, सब खुश रहेंगे और ऐसे व्यक्ति को आगे भी जीवन में सफलता मिलती रहेगी। तो ये अंतर रहेगा, आपको देखना है आपकी कुंडली के अंदर कि शुभ ग्रह का प्रभाव है, पापक ग्रहों का प्रभाव है, ग्रह मजबूत है या खराब है। अब इतनी सब बातें नहीं भी देख रहे हो तो बातों से मिला लीजिए। अगर आप सबके लिए करते हैं, दूसरे भाव में दूसरे भाव का स्वामी बैठा है तो आप समझिए अच्छा है आपका दूसरा भाव। अगर आप स्वार्थ सिद्धि करते हैं, ये अपने से मत पूछिए, या अगर अपने से पूछते हैं तो बिल्कुल आप एक न्यायपूर्ण आप निर्णय लीजिए, तो आपको पता लगेगा किस तरह का आप कार्य करते हैं, ये अच्छा है या खराब है। क्योंकि अब अपने आप को तो अपनी सारी स्थिति पता ही है, तो आप पता लगा पाएंगे कि ये अच्छा है कि खराब है। बाकी वाणी के लिए भोजन सात्विक आदि करा जाए तो व्यक्ति के लिए बहुत अच्छा हो जाता है। धन आदि में तो व्यक्ति को बड़ा ये बना ही देता है। अगर तीसरे भाव में हो तो छोटी मोटी यात्रा से, कम्युनिकेशन से, लोगों से कनेक्शन जुड़ करके आ, अपना बोल सकते हैं कि बैंकिंग या फाइनेंस से जुड़ा सेक्टर भी आ जाता है कई बारी। विशेषकर बुध का प्रभाव हो तो ज्यादा आ जाता है, फाइनेंस बैंकिंग वगैरह। ऐसा व्यक्ति कम्युनिकेशन से तो जुड़ ही सकता है, टूर्स एंड ट्रेवल से भी लाभ कमा सकता है। ऐसा व्यक्ति ये भी कर सकता है अपने जीवन काल के अंदर कि थोड़ी यात्राएं करना, यात्रा से जुड़ना, कहीं दूर देशों से जुड़ना या दूर कहीं पर जाना, वहां से अपने कार्य को पूरा करना और फिर आना, इस तरह की बातें कुछ देखने को मिल सकती है। शिपिंग वगैरह के लिए भी अच्छा होता है। अब किस तरह का ग्रह है वो डिपेंड करेगा। मंगल हुआ शिपिंग वगैरह के लिए हो गया, अगर शुक्र हुआ तो कोई ड्राइंग, आर्ट वर्क इस तरह कुछ कर सकता है। बुध हुआ तो व्यक्ति लिखने का, लेखक वगैरह कोई अच्छा हो सकता है, पोएट हो सकता है। शुक्र हुआ तो कई बार एक्टर भी होता है। शुक्र हुआ तो कई बार व्यक्ति कोई मतलब आर्ट वगैरह से जुड़ा, ड्राइंग, पेंटिंग, सिंगिंग वगैरह अच्छी कर लेता है, ये बात भी देखने को मिली। तो ये प्रभाव कुछ आ जाता है। फिर दूसरे भाव का स्वामी अगर आप देखते हैं चतुर्थ भाव में है तो ये अच्छा योग है, व्यक्ति को सुख आदि दिलाने में ये अच्छा प्रभाव दिखाता है। व्यक्ति को यही चाहिए कि अपने आसपास के लोगों के लिए भी करे, माता के लिए, घर परिवार वालों के लिए करे, लेकिन सभी के लिए करे। तो इससे क्या देखने को मिलेगा कि दूसरे का स्वामी जब चतुर्थ में होगा तो व्यक्ति को ये सुख भी देगा, अच्छा परिणाम भी देगा। एक और बात है ना कि देखिए होता क्या है कि ऐसे व्यक्ति को चाहिए थोड़ा इतना अधिक ना बोले, कम बोले, जितना आवश्यकता है उतना ही बोले, क्योंकि आप देख पाएंगे जो लोग अधिक बोलते हैं उन्हें कहीं ना कहीं मानसिक अशांति ज्यादा होती है, और जब दूसरे भाव का स्वामी चतुर्थ में हो तो ये प्रभाव ज्यादा बन सकता है, या आपको मानसिक अशांति, चिंता आदि बनी रहे, वो बातें आ सकती है। इसीलिए आपको ध्यान रखना है कि आवश्यकता के अनुसार बोलना है। आप अपनी वाणी से कमा सकते हैं, सुख भी अर्जित कर सकते हैं, लेकिन सही जगह पर सही बातें बोलकर। अगर आप व्यर्थ की बात बोलते हैं या जो आवश्यक नहीं है वो इतनी बातें करते हैं तो ये कमजोर भी हो जाएगा, आपकी बातों पर कोई अन्य लोग ध्यान भी नहीं देंगे और इतना अच्छा प्रभाव फिर आपको नहीं मिल पाएगा। तो उसका ध्यान आपको रखना है। बाकी सुखों के लिए, सुखों से जुड़े काम के लिए शुक्र आदि जैसे ग्रह हुए तो लग्जरी, भोजन या ग्रोसरी, घर में उपयोग में आने वाली चीजें, कहीं ना कहीं इंटीरियर डिजाइनिंग वगैरह बोल लीजिए, ये सब इसमें आ जाएंगी, चतुर्थ भाव में आती है क्योंकि ये, तो इससे व्यक्ति कमा पाएगा। अगर चंद्रमा मंगल जैसे कुछ ग्रह हुए तो टूर्स एंड ट्रेवल्स वगैरह ले सकते हैं। चंद्रमा मंगल में तो वो अपने जमीन वगैरह से जुड़ा काम भी हो सकता है, तो वो भी व्यक्ति कहीं ना कहीं कर सकता है। अपने दम पर भी व्यक्ति घर वगैरह बना सकता है। और ये भी देखने को मिलेगा कि पैतृक भी कई बार ऐसे व्यक्ति को मिल जाता है। तो ये यहाँ दूसरे भाव के स्वामी चतुर्थ में हो तो, दूसरे भाव का स्वामी पंचम में हो तो इसे अच्छा उच्च कोटि का वक्ता योग कहा गया है। लेकिन ऐसा व्यक्ति अपने संतान से परेशान रहता है तब तक जब तक पंचम भाव में ये दूसरे भाव का स्वामी पीड़ित ना हो जाए। हाँ, पीड़ित ना हो जाए। अगर दूसरे भाव का स्वामी पंचम में बैठा हुआ है तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में अपनी वाणी से समाज में नाम सम्मान तो बना लेगा, लेकिन अपनी संतान के लिए परेशान रहेगा। अगर यहाँ पर आप देखते हैं कि जो पंचम भाव में दूसरे भाव का स्वामी बैठा हुआ है, ये किसी कारण से पीड़ित हो गया है, इस पे पापक ग्रहों का प्रभाव आ गया है, तो आप देख पाएंगे कि फिर ऐसे व्यक्ति को कोई चिंता नहीं रहेगी। संतान के लिए भी अच्छा कर पाएगा, संतान भी ऐसे व्यक्ति की अच्छी होंगी और व्यक्ति अपने दम पर भी अच्छा काम कर पाएगा। बाकी दूसरे भाव का स्वामी पंचम में हो, अच्छा वक्ता योग बनता है, अच्छी वाणी ऐसे व्यक्ति को प्रदान करता है, ऐसा व्यक्ति अन्य को सही सलाह देता है, सही मार्गदर्शन देता है, ऐसा व्यक्ति अच्छा ज्योतिषी बन सकता है एक तरह से, क्योंकि व्यक्ति की वाणी अच्छी होती है, अच्छा लोगों को ज्ञान देता है, मार्गदर्शन लोगों का अच्छा करता है, तो ऐसा व्यक्ति उससे अच्छा सफल हो पाता है। तो ये देखने को मिलेगा अगर दूसरे भाव का स्वामी पंचम में हो। बाकी शिक्षा से जुड़ा, पंचम भाव से जुड़ा काम भी ऐसा व्यक्ति करे तो लाभ कमा ही सकता है। दूसरे भाव का स्वामी छठे में हो तो इसे दंड योग कहा गया है। दंड योग यानी कहीं ना कहीं इस आपके ऊपर किसी न किसी प्रकार से शासन प्रशासन से कोई दंड लग सकता है, कोई जुर्माना लग सकता है। अब हर बार शासन प्रशासन नहीं आएगा, आपका काम ही सरकार से नहीं है तो फिर सरकार आपको दंड क्यों देंगी। दूसरे भाव का स्वामी छठे में है तो ये देखने को मिला कि आपको अपने कुटुंबी जनों के लिए बहुत कुछ करना है। अगर आप अपने कुटुंबी जनों से लड़ाई झगड़ा करते हैं तो आपके लिए कोई अच्छी बात नहीं है, ये आपको ये परेशानी ही देंगी। आपको चाहिए, ये आपके ऊपर ऋण है, अगर दूसरे का स्वामी छठे में है तो आपके ऊपर ऋण है ये पूर्व के समय का, जो आपको अपने कुटुंबी जनों के लिए करके मुक्त होना है इससे। तो इसीलिए प्रॉपर्टी आदि अगर आपके घर में है पूर्वजों की, उस पर आपको चाहिए कि आप कोई विवाद ना करें। हाँ, जिसको चाहिए उसको ले लेने दीजिए, आपके लिए कुछ बचती है तो ले लीजिए, अन्यथा अपने दम पर कुछ करने का प्रयास कीजिए। क्योंकि सीधी सी बात है, आपके ऊपर आपके घर परिवार वालों का कर्ज है, उसको आप नहीं चुकाएंगे तो फिर वो आप पैसे कहाँ पर भरेंगे? आपने कमा तो लिए, भरेंगे कहाँ पर? हॉस्पिटल में भरेंगे, डॉक्टर के पास भरेंगे, या मतलब आप वकील वगैरह में पैसे जाएंगे। क्योंकि डूबना तो है, डूबने से मेरा मतलब है कि आपका नुकसान तो होना है। वो किस कारण होना है? क्योंकि आपके ऊपर कर्जा है आपके कुटुंबी जनों का, और तब तक वो कर्जा पूरा नहीं होगा जब तक आप उनके लिए कुछ कर नहीं देते। आप उनके लिए कर दीजिए, आपको कोई समस्या नहीं होगी। आप ये सोचते हैं कि ये प्रॉपर्टी मेरी है और मैं ही लूंगा, तो बस ये आपकी गलतफहमी है, और आप ऐसा करने जाएंगे तो उससे ज्यादा कई गुना आप भर देंगे। और ये आप कोई ऐसा डराने के लिए नहीं बोल रहा, आप देख पाएंगे अपने जीवन पे। तो ये चीजें होती है। ऐसे व्यक्तियों का कर्जा बढ़ता है तो बढ़ते ही जाता है। फिर खुद की प्रॉपर्टी जो इनने वसीयत में ली थी कि हाँ ये तो मेरी है, इसको इस पर किसी का अधिकार नहीं है, वो उसको डुबानी पड़ती है, बेचनी पड़ती है, और फिर कहीं ना कहीं उससे कर्जा चुकाना पड़ता है। तो ये एक खराब योग है, इसलिए मैं आपको पहले ही आगाह कर रहा हूं कि उससे बचने के लिए आपको चाहिए कि आप केवल और केवल अपने जीवन के अंदर इसका प्रभाव अच्छा लेना है तो अपने कुटुंबी जनों के लिए करते रहे, बस फिर कोई चिंता आपको नहीं आएगी। अगर दूसरे भाव का स्वामी सप्तम में हो तो आपको पार्टनरशिप से, आपके जो साथ में कार्य करता है उससे लाभ हो सकता है, जीवन साथी से लाभ हो सकता है। आपका जो लाभ है, आपको जो धन मिलने वाला है, ये दूसरे पर निर्भर कर रहा है, दूसरा कोई आपको लाभ करवा पाएगा, दूसरा आपको आगे बढ़ा पाएगा। विशेषकर आपको ऐसे व्यक्ति को अपने कार्य में किसी न किसी की सहायता की आवश्यकता होती है, विशेषकर जीवन साथी आदि को जोड़ ले तो बहुत अच्छा होता है इनके लिए, ये कहीं ना कहीं इनको आगे बढ़ाने के योग निर्मित कर देते हैं।
यहाँ पर अगर दूसरे भाव का स्वामी सप्तम में हो तो कई बार विवाह के बाद परिवर्तन होता है, कार्य में हो, स्थान में हो, ये सब बातें भी देखने को मिली। दूसरे भाव का स्वामी सप्तम में हो तो कहीं ना कहीं अगर पीड़ित होता हो तो अन्य से धोखा भी मिलेगा, स्त्री वर्ग आदि से परेशानी भी आएंगी, तो उसका ध्यान रखना चाहिए। अन्यथा ऐसा व्यक्ति अपने व्यापार से, विशेषकर अगर घर परिवार में कोई काम चलता आ रहा हो तो उससे अच्छा लाभ कमा सकता है, उससे अच्छी स्थिति निर्मित कर सकता है। अगर दूसरे भाव का स्वामी आप देख पाते हैं कि कुंडली के अष्टम भाव में है, अगर पीड़ित हो गया तो आप देख पाएंगे कि आपको कहीं ना कहीं अपने कुटुंबी जनों से जो धन आदि की प्राप्ति आप सोच रहे हैं वो नहीं हो पाएगी। इसे भी दंड योग कहा गया है। छठे में हो या आठवें में दंड योग कहा गया है। दंड योग का अर्थ होता है कि ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन काल के अंदर कहीं ना कहीं या तो दंड का सामना करना पड़े, कानून का या सरकार का कोई जुर्माना वगैरह लग जाए, ये बात देखने को मिलेंगी, या फिर अपने कुटुंबी जनों के लिए ऐसे व्यक्ति को बहुत कुछ करना पड़े, उनके लिए कुछ ना कुछ देना पड़े, उनके लिए दान करना पड़े, मतलब दान तो नहीं बोलूंगा, उनके लिए ऐसे व्यक्ति को बहुत सी चीजें छोड़नी पड़े, ये व्यक्ति के जीवन में होगा ही। और नहीं छोड़ेगा तो इसको फिर वो कोर्ट कचहरी में या फिर आप ये समझिए कि कहीं ना कहीं हॉस्पिटल में या स्वास्थ्य पर अन्य चीजों पर ऐसे व्यक्ति को भरना पड़ जाएंगे वो पैसे। तो ये चीजें आपको देख, आप स्वयं देख पाएंगे। तो इसलिए ऐसे व्यक्ति को चाहिए कि अपना स्वयं से जो धन आदि है, जो चीजें हैं, वो अन्य को दे दे। अगर अच्छी अवस्था में है तो व्यक्ति को सब मिलेगा, व्यक्ति सुखी संपन्न जीवन जिएगा, अपने कुटुंब के साथ में रहेगा, कोई उनसे जुड़ा काम कर सकता है, जमीन के अंदर से निकलने वाली चीजें, या फिर ये समझ करके चले कि यहाँ पर आ, वो फिर किस तरह का ग्रह है वो भी निर्भर करेगा। लेकिन जैसे शनि आदि जैसे ग्रह हो गए तो रिसर्च वर्क हुआ, जमीन के अंदर से निकलना चीजें हो गई, मंगल आदि का प्रभाव भी आ जाए तो इलेक्ट्रॉनिक या इसी तरह की कोई चीज है तो व्यक्ति इससे जुड़ा काम, आईटी से, सॉफ्टवेयर से जुड़ा या रियल एस्टेट से जुड़ा कोई ऐसा व्यक्ति काम कर सकता है। हेवी जो कंस्ट्रक्शन से जुड़ा काम है वो काम व्यक्ति कर सकता है। तो ये चीजें कुछ आ जाएंगी। फिर बाकी तो फाइनेंस, बैंकिंग आदि तो आता ही है, शेयर मार्केट वगैरह भी आता ही है, तो वो चीजें है। फिर दूसरे भाव का स्वामी आप देखते हैं कि कुंडली के नवम भाव में बैठा हुआ है, तो ऐसे व्यक्ति को कहीं ना कहीं ये अच्छा कहा जाएगा। ऐसे व्यक्ति के लिए ये भी मतलब अच्छे कार्यों में जोड़ता है, व्यक्ति के धन को अच्छी जगह लगाता है, व्यक्ति अपने कुटुंब के लिए, अपने धर्म के लिए, अपने सब लोगों के लिए भी अच्छा करता है। व्यक्ति की कहीं ना कहीं अपनी वाणी से सभी काम बन जाते हैं। व्यक्ति अपने जीवन काल के अंदर ये देख पाएंगे आप कि अपनी वाणी से आ, ये बोल सकते हैं कि व्यक्ति की वाणी बहुत अच्छी होती है, या फिर ये बोलिए कि मान सम्मान इतना अच्छा होता है, व्यक्ति का व्यवहार इतना अच्छा होता है अन्य लोगों से कि इसकी वाणी पर ही सब लोग विश्वास करके इसे काम कर देते हैं। यानी अगर कहीं पर आपके मन में आए कि हाँ कहाँ पर काम करना है, तो जिसके दूसरे भाव के स्वामी नवम में होते हैं, इनकी वाणी या इनका व्यक्तित्व, इनका व्यवहार इतना अच्छा होता है कि सभी इनके ऊपर विश्वास कर लेते हैं, या कर लेते हैं से मेरा मतलब है कि करते हैं इनके व्यवहार के कारण, इनके अच्छे गुणों के कारण। और ऐसा व्यक्ति भी सात्विक और अच्छे काम करता है, दूर देशों से भी जुड़ सकता है ऐसा व्यक्ति, मैन्युफैक्चरिंग भी कर सकता है, कुटुंब में कोई चलता रहा काम भी कर सकता है, या व्यक्ति विदेश से भी जुड़ सकता है, टूर्स एंड ट्रेवल्स यात्रा आदि से भी जुड़ सकता है, व्यक्ति को लाभ उनसे अच्छा हो जाता है।
फिर दूसरे भाव का स्वामी दशम में हो, दशम में भी व्यक्ति अपने मान मान सम्मान से या घर परिवार में जो पहले से मान सम्मान बना है उससे अच्छा जीवन में धन कमा पाता है। ऐसे व्यक्ति के ऊपर भी अन्य लोग विश्वास कर लेते हैं, या फिर ये बोल सकते हैं ऐसा व्यक्ति अपनी पहचान ऐसी बनाता है समाज में कि अन्य लोग विश्वास भी करते हैं और अपने जीवन काल में ऐसा व्यक्ति अच्छा धन भी अर्जित कर पाता है। दूसरे भाव का स्वामी दशम में एक अच्छी स्थिति मानी गई है, व्यक्ति अपने करियर से, अपने काम से अच्छा धन अर्जित कर पाता है। जितना काम करता है बदले में उतना धन भी मिल जाता है, तो व्यक्ति सुखी संपन्न जीवन जीता है। यहाँ पर यह भी कहा गया है कि दूसरे भाव का स्वामी दशम में हो तो व्यक्ति अपने जीवन काल में अच्छा धन अर्जित करेगा और इतना करेगा कि आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए भी छोड़ करके जा सके। तो ये अच्छी स्थिति होती है, बस ये पीड़ित ना हो, अन्यथा फिर वही सामान्य स्थिति में आएगा और व्यक्ति जितनी मजबूती से कमा सकता है वो नहीं कमा पाएगा, तो वो कमजोरी रह जाएगी। बाकी दूसरे भाव का स्वामी दशम में हो तो अच्छा माना गया है। दूसरे भाव का स्वामी अगर एकादश भाव में हो तो ये भी एक अच्छी स्थिति है, व्यक्ति अच्छा लाभ कमा पाता है, अपने जीवन में एक मजबूती को प्राप्त कर पाता है और लाभ भाव में है तो व्यक्ति को ये महाधनी योग के समान प्रभाव देता है, तो व्यक्ति लाभ भी कमा पाएगा, अन्य के लिए भी कर पाएगा, सबसे जुड़ भी पाएगा। और जैसा मैंने कहा था कि ये योग भी jyotish आदि के लिए अच्छा होता है, ज्योतिषी के लिए अच्छा होता है और व्यक्ति अन्य की सहायता करता है, अन्य को सही मार्ग दिखाता है, तो ये चीजें देखने को मिली। अगर बलवान अवस्था में हो तो बहुत बढ़िया, ऐसा ना हो कि नीच राशि में या पीड़ित अवस्था में किसी प्रकार से होता हो तो अच्छा परिणाम नहीं मिल पाएगा, तो ये बात है। लेकिन अगर देखा जाए दूसरे भाव का स्वामी जब यहाँ कुंडली के लाभ भाव में हो तो जीवन में उम्र बढ़ने के साथ व्यक्ति को लाभ मिलता है। अष्टम भाव में, नवम भाव में, दशम भाव में और एकादश भाव में, यही सब बात है कि व्यक्ति की उम्र बढ़ने के साथ में व्यक्ति को लाभ मिलता है। ये भाव मैंने बताए हैं कि व्यक्ति को सेल्फ मेड बनाएंगे और अधिक देरी के बाद, थोड़ा टाइम लगने के बाद व्यक्ति को लाभ करवाते, जल्दी जल्दी नहीं करवाते। जैसे अष्टम भाव बोल सकते हैं चालीस पैंतालीस वर्ष की आयु, नवम भाव बोल सकते हैं तीस बत्तीस, या फिर राशि देख लीजिए उसके अनुसार भी देख सकते हैं। दशम भाव में भी लगभग आप समझिए लगभग तीस पैंतीस वर्ष की आयु के मध्य यहाँ पर एक्टिवेशन का प्रभाव मिलता है। लाभ भाव में भी यही बात है और बारहवें भाव में भी है, तो वो इस तरह की बातें देखने को मिलती है। बाकी लाभ भाव में हो तो धन के लिए अच्छा होता है, सुखी संपन्न व्यक्ति को बनाता है, अच्छा जीवन यापन करवाता है। फिर लाभ भाव का स्वामी अगर बारहवें भाव में हो तो ये आपको मतलब एक धन देने में खराबी नहीं है, आप खर्च करेंगे धन की प्राप्ति करवा देगा। यहाँ पर आप धार्मिक चीजों से जुड़ के अच्छा लाभ कमा सकते हैं। जैसे बारहवां भाव धर्म का भी है, हॉस्पिटल आदि का भी है, तो उनसे जुड़ सकते हैं आप। आप किसी चैरिटी से जुड़ जाए या कोई ऐसी कंपनी में जुड़े जो आपके धर्म से जुड़ी हुई, रिलीजन से जुड़ी हुई हो और धार्मिक कार्य करती हो, अन्य की सहायता करती हो, सेवा करती हो, दान करती हो, ऐसे किसी ट्रस्ट से आप जुड़ जाइए। आप देखेंगे आपको लाभ भी होगा, आप अच्छा कमा भी पाएंगे। अगर जैसे ज्योतिषी वगैरह के लिए भी मैं ये इस योग को भी अच्छा समझता हूँ। क्यों? क्योंकि व्यक्ति हीलिंग के लिए या फिर टेरो कार्ड हुआ या फिर ऐसे व्यक्ति ध्यान साधना आदि चीजें करता है तो उसमें अच्छा लाभ कमा पाता है इस तरह का प्रभाव होने पर। तो ये एक अच्छी बात है यहाँ पर कि लग्न का अपने दूसरे भाव का स्वामी बारहवें भाव में हो तो। फिर खर्च भी होता है ऐसे व्यक्ति का, बहुत अधिक मात्रा में ऐसा व्यक्ति स्वयं भी खर्च करता है और खर्च करने से व्यक्ति को लाभ भी होता है, धन की प्राप्ति भी होती है, ये बात भी देखने को मिली। बाकी यहाँ पर ये कोशिश करना चाहिए कि धार्मिक कार्यों से व्यक्ति जुड़ा रहे, दान करता रहे, जो भी सैलरी या जो भी धन इसको मिलता है उसका कुछ न कुछ डोनेशन करता रहे तो व्यक्ति को अच्छा लाभ अवश्य से मिलेगा। यहाँ ये देखने को मिलेगा कि दूसरे भाव का स्वामी अगर कुंडली के बारहवें भाव में हो तो व्यक्ति अपने जीवन काल में कहीं विदेश से जुड़ जाए, फॉरेन ट्रेवल आदि करते रहे या बाहर जाकर कहीं काम करे तो अच्छा लाभ होता है, क्योंकि बारहवां भाव विदेश का भी है, हॉस्पिटल का भी है, बारहवां भाव मेडिटेशन का भी है, असाइलम, जेल आदि चीजों को भी दर्शाता है। और बाकी मैंने आपको बता ही दिया कि जिन चीजों से आपको जुड़ना है वो आप अगर जुड़ जाते हैं, योगा प्राणायाम आदि चीजें भी देखी जाती है, उनसे जुड़ना आपको अच्छा परिणाम जरूर से प्रदान करेगा और आप देख पाएंगे आपके जीवन काल में धन की स्थिति भी अच्छी बन जाएंगी, आपको समस्या नहीं देखनी पड़ेगी। यहाँ पर यह है जीवन के 34-35 वर्ष की आयु के बाद से ऐसे व्यक्ति के जीवन में अच्छी मात्रा में धन आना चालू हो जाता है, तो ये एक अच्छी बात है। बाकी यानी देखा जाए दूसरे भाव का स्वामी जहां भी जाएगा वहां से धन की प्राप्ति ही करवाएगा, ऐसी कोई खराबी नहीं करेगा। लेकिन कुछ भाव ऐसे हैं जहां पर आपको अन्य के लिए करना है, विशेषकर दूसरे भाव का स्वामी कहीं भी हो, आप अपने कुटुंब के लिए करें, अपने घर परिवार वालों के लिए करें, सबके लिए सोचे, सबके लिए आप करेंगे तो अच्छा रहेगा। आपके पास जो भी आए उसको अगर भोजन करवाए, नहीं मतलब बहुत मानने के बाद भी भोजन नहीं करा तो पानी पिलाए, कुछ उसको खाने पीने की चीजें दूसरे भाव से देखते हैं उनको दे। अच्छा, आप सात्विक स्वयं भोजन करें, सात्विक वाणी का प्रयोग करें, आपकी वाणी आपके मान सम्मान को बढ़ाने में महत्वपूर्ण रोल निभाती है, तो उसका ध्यान रखें। आप देखेंगे आप अपने जीवन काल में सफल भी होंगे, धनवान भी होंगे और सुखी जीवन यापन भी कर पाएंगे। तो ये थी दूसरे भाव के स्वामी की बारह भाव की स्थिति। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों तक शेयर करें और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।